हाई गाईस वेलकम बैक टो मैं चैनल कैसे हो आप सभी आई होप आप सब ठीक होंगे तो यहां पे हमारा पेंट मैंने कुछ पिछले वीडियो में शेयर किया था बस वह पेंट का काम कटम हो गया है और हम लोग जब यूएस से आने के बात का वीडियो है जब घर लिया था औ तो बस यहीं पेंट वगरा चल रहा है उसकी बाग हम लोग आये थे फ्रिज वगरा इलक्ट्रोनिक का कुछ सामान देखने घर के लिए तो मुझे चाहिए था कि बड़ा फ्रिज हो जब भी हम लोग ने यूएस से सोचाई था कि जब भी हम इंडिया में जाएंगे तो प्रिज पसंद आ गया था और हम लोगोने ये वला फ्रिज फाइनल किया था तो बस उसके बाद ये फ्रिज का काम हो गया और उसके बाद फिर हम लोग बाकी का कुछ हो और सामान देखने चले गया थे हमारा fridge final हो गया था तो हमने तुछ हम घर जाते हैं उसके बाद घर भे भी कुछ सामान आने वाला था तो बस यहां पर हमारा ये lift में furniture पहुंच गया है तो furniture भी आ गया था और बच्चे तने ज़्यादा खुश हो गये थे इनको ना नया नया समयान देखने का बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था वैसे अच्छा थो हमें भी लग रहा था furniture तो उसके बाद फिर हमारा कुछ और समान भी आ गया था बस दीरे दीरे वही समान आ रहा था और ये AC भी आ गया थे तो ये तीनों कमरों के AC एक hall का है एक मेहर की room का और एक हमारे room का तो ये AC भी पहुंच गया थे बस ये सब fit करना था और ये हमारा fridge भी आ गया है और fridge को लाना इतना मुश्किल उपर हो गया था लिफ्ट इतना overload हो गया था बहुत मुश्किल से फ्रेज अंदर पहुंचा इतना tension हो रहा था कि आएगा भी या नहीं तो बस फ्रेज सेट हो गया उसके बाद ये microwave open किया microwave open करने के बाद फिर बस वही चोटे-चोटे clip लिए थे जो जो सामान का आया था जो भी सामान उसके छोटे-चोटे clip लिए थे हमने तो नया फ्लैड पूरा नहीं शुरू किया तो ये microwave आद में बाहर नहीं निकाला box में से क्योंकि इतना ज्यादा dust था ना तो इसलिए नहीं सोचा के निकालते हैं तो बस उसके बाद फिर हमारा ये आजाती है गैस गैस स्टोप आगी थी तो इसको ने बाहर निकाल के रख दी थी तो बस आप लोग इंजॉय करिए और जो जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं प्लीज इसको लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना तो बस इंजॉय किजिए करें पर यहां पर हमारे पापाजी वेट कर रहे थे वह लिफ्ट आने का उसमें भी कुछ वाशिंग मशीन आने वाली है तो बस वही वेट कर रहे थे क्योंकि जब फ्रीज आया तो लिफ्ट ओवर लोड हो गए थी तो बस वही चेक कर रहे थे कि कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए तो बस वह वाशिंग मशीन आ गए थी वाशिंग मशीन भी बहुत तो बस वही लगे हुए थे उसको सेट करने के लिए और उसके बाद में आ गए थी किचन में और किचन में ये नए नए बरतन थे ये वाला जो सेट था ना बरतन का ये मेरी फ्रेंड ने मुझे यूएस में मेरे फेरवल पे मुझे गिप्ट किया था तो अगर वो देख रहे मैं उसका यहाँ पे नाम तो मेंशन नहीं करूंगी लेकिन हाँ मत इतना बताती हो कि वो मेरी बहुत ही अच्छी फ्रेंड है उसने मुझे यह प्यारा से गिफ्ट दिया है थैंक्यू सू मच और बस ये उसको देरी थी काम वाली बाई को बरतन धोने के लिए कि भी हाँ न झाल काम वाली बाई अपना काम कर रही थी और उसके बाद मैं बस ये रूम में आई है और रूम में बस चेक कर रही थी ये सब हो गया था थोड़ा थोड़ा यहाँ पे ये कर्टन के लगे आपको चदर दिख रही है हाँ मैंने चदर लगाई थी तो अभी कर्टन बनके नहीं आया था तो ऐसे रात को लाइड वाइड ओन होते थी तो बहार से सब दिखता था इसलिए मैंने ये छोटी से एक चदर लगा के रखे हैं तो बस ये सामान सारा ये अभी तक फिट नहीं हुए हैं और ये सब बस इसी वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी जो जो भी लीड हो चुका था तो बस वही छोटे-छोटे क्लिप मैंने लिये थे तो बस उसके बाद ये हमारी काम वाली बाई काम कर रही है बरतंद हो रही है और उसके बाद फिर हमारा ये एक ऐसी लग गया था मैंने एक्चुली इसका वीडियो नहीं लिया तो वो घर में बस कवर कर दिया था और यहां पर हमारा टीवी भी आ चुका है और इसको उपन कर रहे हैं तो टीवी का समझ नहीं आ रहा था कि कैसे लगाएं कैसे ना लगाएं क्योंकि हॉल के हिसाब से टीवी थोड़ा सा बड़ा लग रहा था बड़ आराम से लग गया तो ये 65 इंच का सै एयो रिंजय कई तीव झाल झाल बस इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करना शेर करना और सब्सक्राइब करना जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो तब तक के लिए सब को बाई